नमस्कार दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि दास्ता न्याई विभाद में निकली भरती में आपको कौन-कौन सी हिंदी की किताबे पढ़ने चाहिए जिससे आपका सेलेक्शन शौर हो जाए तो चली शुरू करते हैं पहला मेरे पास यह जो टॉपिक्स गिवन है उसका जो सिलिबस है वो थोड़ा सा वास्ट है content इसमें थोड़ा वास्ट है तो for the beginners अगर वो यह बुक नहीं प्रफस बरना चाहते हैं तो उनके लिए मैं दूसरी बुक सद्जिस्ट कर सकती हूँ जो है यह मेरे पास दूसरी बुक सुमन लता याद की बुक है यह भी हिंदी की बुक है यह सभी एक्जाम के लिए बहुत बहुत इंपॉर्ड़न वोक है अगर आप फर्स जो प्रायरिटी रहेगी वो अभिसली राखर प्रकाशन रहेगी बट अगर आप उससे सार्ट नहीं करना चाहते है अपने हिंदी तो आप इससे सार् बाट करते हैं कि अगर आपको करने हैं कि कितना है रेटिं किया है तो तो आप कर सकते हैं मेरे पास सबसे पहली एक है दख्ष पब्रॉड्रीकेशन की बुक है जो लडीसी-लेवल की बुक है यह बह UT Di14 की इसलिए है क्योंकि इसपे जो प्राइक्टेस Vivimento में उतष्छे सь जैसे कि मान लिजे अपने संधी बढ़ा तो आप बहां से पढ़के उस बुक से और यहां पर प्राक्टेस कर सकते कि कितना आपने संधी को रिटेन किया है तो उस नजरी से यह बुक बहुत ही अच्छी बुक है इसमें हिंदी आज इंग्लिश के प्राक्टेस एट भी आपको गिवन है तो दोनों की तैयारी आपकी इसी बुक से हो जाएगी सेकें अगल में से बहुत ही है. इसमें जो क्वेशने आपको गिवन हों है यह मौडल पीफर सिवन है है यह बुक इसलिए कॉर्टेंट है क्योंकि जब आपका सिलेबस पूरा कंप्ल्इ Ł辈 है जैसे आपने पूरी हिंदी पढ़ लिया है उसके बाद में जब आप इसको सॉल्व करेंगे then you guys get to know कि आप लोगों ने कितना इसको रीटेन किया है कितना आपको हिंदी समझ में आया है like अगर 50 questions अटेम करें तो कितना आप उस 50 questions में साब कितने questions को सही कर पा रहे हैं तो उस नजरी से ये बुक बहुत important ह last जो सबसे important practice set है मेरे पास वो ये है सिख्वाल publication का sorry राय publication का practice set है ये इसलिए important है दोस्तों क्योंकि देख लिए पीछे से बता देती है क्योंकि video book थोड़ी फट गई है ये आप लोगों के लिए इसलिए important है क्योंकि इसमें जो topics आप लोगों को given है practice set जो given है वो topic wise तो given है ही साथ में आप लोगों को इसमें exam में के भी questions आप लोगों को given है जैसे कि example है shirt plus आनद में आपकी कौंसी संती होने वाली है तो ये जो किया आया था आपके पटवारी means 2016 के exam में आया था तो ये book इसलिए सबसे अच्छी है क्योंकि इसमें topic भी topic wise भी आपके तिहारी हो कि रासान government आपको किस तरीकी के questions देने वाली है उनका difficulty level क्या होने वाला है तो उसने नजरी से को देखा जाए तो ये book बहुत अच्छी है आज के लिए बस इतना ही हिंदी की ये books अगर आप पढ़ लेते तो definitely I'm sure आप लोगों का selection पका है बाकी English और GK की books के लिए मैं आगे video upload करूंगी आज के लिए इतना ही thank you for watching